असल जो बयात टेप करना है वो दिलों में टेप करोगे इशाला सिंदगी बनेगी आज लोग क्या समझते हैं इमाम सब बयात नहीं करते तो वो आलिव नहीं है गलत है मेरे प्यारों दोस्तों असल जो फिकर मन आती हो है जिसकी दिल की फिकर हो बयात करने से कोई बड़ा आलिव नहीं होता है और बयात ना करने से कोई चोटा आलिव बड़ा आलिव और शोटा आलिव कौन है जिसके दिल पहला का डर हो मैं हमारा अज़रत का जो तसकीरा कर रहा हूँ बिनी का एक मदर्सा है माही मदर्सा मैंने हमारे मेंबू बाई से भी कहा हमारे बॉर्णा से भी कहा अपने बच्चों को वा पढ़ने की लिए बेजो इंशाल्ला अगर आपका बच्चा मदर्से के उसूल के मताबिक रहेगा मदर्से के पारों के मताबिक रहेगा मैं खुदा के गड़ में बैठ कर वादा करता हूँ तुम अपने बच्चे को कम कर दोगे वह मदर साथों में हीरा बनाकर वापस करेगा इंशाल्ला तो मदर से में हमारे मुस्ताद में बड़े नेटी रुष्ता अधरत मुरना अवसरु साथ वह फर्माते थे कि अगर लोगों में सबसे बड़ा आदीम जाहिर होना हो तो तीन तांको सही कर लेना किनी तांको सही कर लो सबसे पहरीता तंकरीर क्या कुछ भी आता नहीं लेकिन तंकरीर अच्छी आती है आँ बहुत अच्छे बोलाना है बहुत बड़े बोलाना है अला कि आता कुछ नहीं है कुछ बोलने का सलिक आ गया, कुछ बोलने का डंग आ गया, तो बहुत बड़े बोलाना है, नमबर दो तजिवी, कुछ भी आता नहीं है, लेकिन कुरान पढ़ने का सलिक बड़ा दबरतर से, कुरान का अंदास बड़ा दबरतर से, बहुत बड़े बोलाना है, बहुत बड़ सब्सक्राइब और नमबर टीम तखरीर यानि उर्दू लिखने का अंदास और मैंने एक चीज की जमाने के देबार से पुलारा यह बड़ा यह तावीज आज लोग आलिम किसको समझते हैं इसको दो काम आते हो कितने काम आते हो एक तो तकरीर आती हो और यह तावीज आता हो यह सबसे बड़ा आलिम शुमार होता है यह सबसे बड़ा आलिम अला कैसा नहीं